जय माता दी दोस्तों, अक्सर क्या होता है, हमारे घर में बहुत सारे खाने बच जाते हैं थोड़े थोड़े हमें समझ नहीं आता हम किसी को दें या क्या करें, और अगर किसी को ना दें तो फिर फेंकना पड़ेगा तो वो भी बहुत ज़्यादा दिक्कत लगती है। तो मैं आज आपको जिस तरीके से बता रही हूँ नाश्ता बनाना है, आप उस तरीके से बनाइएगा बचे हुए खाने का नाश्ता। बहुत ज़्यादा चटपटा टेस्टी बनेगा और लोग मांग मांग कर खाएँगे। इसके लिए मैंने एक पैन में घी डाल दी है। घी में मैंने एक चम्मच जीरा डाला है, अब इसे हम अच्छे तरीके से चटकने देंगे। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। मैंने एक प्याज काट के डाली है, आप प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा चटपटा बनकर तैयार हो जाता है और लोग मांग मांग कर खाएँगे तो बचे हुए खाने को आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और टेंशन भी ख़त्म हो जाएगा कि कौन खाएगा। ये मेरे पास दाल बची हुई थी तो मैं इसमें दाल डाल दूँगी। और ये बहुत अच्छी तरीके से गर्म था बर्तन, इसलिए देखिए दाल बिल्कुल अच्छी तरीके से गर्म हो चुकी है। तो इसमें मैं अपनी बची हुई सब्ज़ी को भी डाल देती हूँ। ये मेरे पास तोरी की सब्ज़ी बची थी, आपके पास जो भी सब्ज़ी बची हो आप उस, उसे डाल सकते हैं इसमें, या फिर ताज़ी सब्ज़ी भी डाल सकते हैं। ये मेरे रात के चावल बचे हुए थे, अब मैं इसे भी इन्हीं में मिला दूँगी। तो दोस्तों ये जो अलग अलग थोड़े थोड़े से खाने के सामान बच जाते हैं ना, बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है किसे दे, और अगर किसी को ना दे तो रोज़ खुद खाना पड़ता है, वो भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम लगती है। तो इस तरीके से आप बना दीजिएगा, थोड़ा थोड़ा सभी लोग खा लेंगे और बहुत अच्छी तरीके से बनकर तैयार होता है, बहुत चटपटा भी लगता है, तो किसी को खाने में प्रॉब्लम भी नहीं होती है। तो ये देखिए इसमें मैं सांभर मसाला डाल रही हूँ क्योंकि मैंने दाल डाली है इसमें, तो जब हम सांभर मसाला डाल देते हैं तो बहुत चटपटा सा फ्लेवर आ जाता है। इसमें मैंने काश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी डाली है कलर के लिए। इसे हम अच्छी तरीके से इसमें मिला देंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं, एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इसमें मैंने देखिए ये नमकीन डाली है, आप अपने पसंद के किसी भी नमकीन को, चिप्स को, कुरकुरे को, कोई भी चीज़ आपके पास हो आप डाल सकते हैं। इससे इसका फ्लेवर टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और बच्चे हो या बड़े सब मांग मांग कर खाएंगे आपसे। तो इस तरीके से हमने सारी चीज़ों को मिला दिया है और हमने इसे अच्छी तरीके से पका लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत चटपट दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है और हमारा, और जब आप किसी को देंगे तो वो बड़े प्यार से खाएंगे भी। अब हम देखिए इस तरीके से हमने बनाकर तैयार किया। अब हम इसमें थोड़ी सी नमकीन डाल देंगे, कुरकुरे या चिप्स हो तो वो डाल दीजिएगा, बच्चे और प्यार से खा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमारी नाश्ता रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है, जो कि बस एक या दो मिनट में बनकर तैयार हो गई है। तो अगर आपके पास भी खाने का सामान बच जाता है ज़्यादा और आपको प्रॉब्लम होती है कि क्या करें, तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। हमारे यहाँ तो जब भी खाना बचता है तो मैं इसी तरीके से गर्म कर देती हूँ, सारे लोग बहुत प्यार से खाते हैं। तो अगर हमारी video pasand aaye तो channel को like subscribe karna मत भूलिएगा। आगे किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए घर में रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय माता दी दोस्तों।